नमस्कार, welcome to ChemShiksha. This particular question is from IIT ADVANCE 2016 paper. Paragraph वाला क्वेश्चन है और इस पैराग्राफ में आपके पास दो क्वेश्चंस हैं। ये ऊपर पैराग्राफ दे रखा है, पहला क्वेश्चन ये था, फिर मैंने दोबारा से पैराग्राफ लगा रखा है, फिर से सेकंड क्वेश्चन पेस्ट कर रखा है। ठीक है जी, तो दोनों क्वेश्चन को एक एक करके जरा करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये आपसे कह क्या रहा है, जरा इसको पढ़ते हैं। सबसे पहले कह रहा है आपसे कि कोई रिएक्शन है जो कि X2 2X में कन्वर्ट हो रहा है और सब गैशियस है। ठीक है जी, ये भी मान के चलना कि सब कुछ गैशियस है। ठीक है, तो इसने बोला कि X2 किस में कन्वर्ट हो रहा है, 2X में कन्वर्ट हो रहा है। सबसे पहली बात ये पकड़ में आई। अगला आपसे क्या कर रहा है, डेल्टा जी आपका पॉजिटिव है। फिलहाल इस क्वेश्चन में तो डेल्टा जी का कोई ज़्यादा लेना देना है नहीं। अच्छा जी, दूसरा क्या, at the starting reaction, at the starting reaction there is one mole of X2 initially at time t is equals to zero, इसके कितने, इसके आपके पास एक मोल दे रखे हैं। ठीक है, आफ्टर सम मतलब इसके ऑब्वियसली इनिशियली जीरो होंगे। ठीक है जी, उसके बाद क्या कह रहा है, आफ्टर सम टाइम आपको पता है इसमें से कुछ अल्फा जाएगा तो ये आपका टू अल्फा बनेगा। अगली बात क्या कह रहा है, कह रहे है number of moles of X formed is given by B. कह रहे हैं जो टू अल्फा है ना ये बी है, तो अगर टू अल्फा बी है तो इसी को मैं और करके ऐसा लिख लूं कि अगर ये क्या हो रहा है, ये अगर बी बन रहा है, एक्चुअली बीटा है, अगर ये बीटा बन रहा है तो ये वन माइनस बीटा बाय टू टूट रहा होगा। ठीक है जी, बी क्या है, uh, thus B equilibrium is the number of moles of X formed at equilibrium. सही बात है, इस वक्त ये equilibrium पे आ चुका है और X के जितने मोल्स बने हैं उसको बोल रहा है कि ये बीटा है। मैं बार बार बी बोल रहा हूँ, एक्चुअली बीटा लिखा हुआ है। तो बीटा आपके नंबर ऑफ मोल्स उसने बोल दिया क्या, बीटा equilibrium आपके नंबर ऑफ मोल्स है X के एट equilibrium. तो इसके कितने होंगे, इसके होंगे one minus beta by two, obviously मैंने यहीं सब निकाला ये। ठीक है, उसके बाद आपसे कह रहा है the reaction is carried out at constant pressure of two bar. अच्छा जी, अगर इसकी जरूरत पड़ेगी तो देखेंगे, हो सकता है इसकी जरूरत ही ना पड़े क्वेश्चन में। आगे कह रहे हैं consider the gaseous behaviours ideally और आर की वैल्यू आपको गिवन है बार के अंदर। अच्छा ठीक है, और आपसे कह रहे हैं केपी का एक्सप्रेशन क्या आ गया, the equilibrium constant KP for this reaction is क्या, केपी का एक्सप्रेशन आपको बताना है। तो केपी का एक्सप्रेशन निकालने के लिए मैं क्या करूं, मैं सिंपल सा केपी का डायरेक्ट फॉर्मूला ही लगा दूं। डायरेक्ट फॉर्मूला लगाऊं तो क्या होगा, केपी का फॉर्मूला ये होता है क्या कि KP will be equals to होगा क्या, this will be equals to you can say partial pressure of X, मतलब कि इसका पार्शियल प्रेशर की power two divide by partial pressure of X two, दोनों गैशियस है ना, ये होगा। अब पार्शियल प्रेशर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है कि इसके moles divide by total mole into P total. अच्छा, इसलिए पी टोटल दे रखा है दो बार, ओके। तो पी टोटल कितना है, जरा देखना जरा, टोटल नंबर ऑफ मोल्स कितने आ रहे हैं, this plus this plus this, मतलब one minus beta by two plus beta. तो टोटल नंबर ऑफ मोल्स कितने हो गए, वन प्लस बीटा बाय टू, ये हो गए आपके टोटल नंबर ऑफ मोल्स। ठीक है, तो अगर मैं इसके, इसका पार्शियल प्रेशर निकालने की कोशिश करूं तो मैंने क्या बोला, इसके मोल्स जो कि है beta divide by total moles one plus beta by two, ठीक है, this into P total, P total कितना दे रखा है दो, तो इसका स्क्वायर।
divided by इसका पार्शियल प्रेशर। इसका पार्शियल प्रेशर किससे निकलेगा, इसके moles divided by total moles into P total. ये जब आप इसको सॉल्व करोगे ना तो ये सबको सॉल्व करने के बाद आपके पास केपी कितना आ जाएगा, this KP will come out to be कितना, ट्वाइस ऑफ बीटा टू मतलब beta square divided by one minus beta square by four, ये आएगा आपके पास। और इसको और सॉल्व करोगे तो यू गेट कितना, ये चार ऊपर चला जाएगा, ये हो जाएगा आठ beta square by four minus beta square. देखना जरा, ऐसा कहीं दिख रहा है eight beta square, uh, divided by four minus beta square, ये ऑप्शन नंबर बी। तो बहुत प्यार से, बड़े प्यार से, बिना कुछ सी कॉम्प्लिकेशन के बड़े प्यार से हमारा आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर तो बड़े प्यार से आ जाता है। सेकंड पार्ट को भी देखते हैं जरा। सेकंड पार्ट में आपको क्या बताना है, इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट दिया गया था पैराग्राफ का, जिसमें आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। भाई इसको ध्यान से पढ़ लिया करो, करेक्ट बताना है कि इनकरेक्ट बताना है। इसलिए आजकल IIT बहुत बड़े-बड़े बोल्ड लेटर्स में लिखने लगा है करेक्ट और इनकरेक्ट। काफी बार बच्चे गलती से क्या करते थे, सोचते थे करेक्ट पूछा है और वो करेक्ट आंसर लिख के आ जाते थे, पूछा इनकरेक्ट होता था। ठीक है जी। अच्छा जी, एक एक करके पढ़ते चलते हैं, बताते हैं कौन सा करेक्ट है कौन सा इनकरेक्ट है। कह रहा है कि आपके पास, मैं फिर से reaction लिख लूँ एक बार, टू गैशियस है, X2 गैशियस है, जो कि ट्वाइस ऑफ X गैशियस में कन्वर्ट हो रहा है। कह रहा है decrease in the total pressure result in the formation of the more moles of gaseous X. सही बात है भाई, ये तो हमारा ली चैटलियर प्रिंसिपल है, तो इसलिए ये तो ट्रू स्टेटमेंट है, सही बात है, ये तो ट्रू है क्या, लेकिन ये, ये करेक्ट हुआ ना, ये तो आपसे इनकरेक्ट पूछ रहा है। ट्रू स्टेटमेंट है ये तो सिंपल सा हम लोग, लोग पढ़ते नहीं थे, क्या पढ़ते थे कि अगर आपने क्या करा, टोटल प्रेशर को कम किया तो reaction उस तरफ को जाएगी जहां पे total number of gaseous moles ज्यादा हो। और आपको दिख रहा है यहाँ पे total number of gaseous moles एक है, यहाँ पे total number of gaseous moles दो है। तो ऑब्वियसली अगर आपने प्रेशर को क्या करा, प्रेशर टोटल प्रेशर को अगर डिक्रीज किया तो reaction फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, ज्यादा से ज्यादा X बनेगा। तो ये आपका सही स्टेटमेंट लिखा हुआ है। नेक्स्ट पूछते हैं, at the starting point of the reaction dissociation of the gaseous X2 take place spontaneously. ये बिल्कुल सही बात है, बल्कि ये तो स्टेटमेंट ऑलवेज ट्रू है, किसी भी equilibrium reaction के लिए इनिशियली वो स्पॉन्टेनियस होता है, ये बिल्कुल सही बात है। कैसे पता? ऐसे पता कि आपने पढ़ा होगा कि अगर केपी और क्यू, क्यूपी इनकी वैल्यूज के बारे में आपने पढ़ा होगा। क्या पढ़ा होगा कि अगर आपके पास क्या हो जाए, क्यू कम रह जाए के ज्यादा हो, ऐसे तो पढ़ा होगा, क्यू कम रह जाए और के ज्यादा हो तो reaction फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। और आपने पढ़ा होगा अगर आपका क्यू ज्यादा हो जाए के कम हो जाए तो reaction आपकी बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। और आपने पढ़ा होगा अगर क्यू और के दोनों एक दूसरे के इक्वली हो जाए तो reaction कहीं को भी नहीं जाएगी, ये तो एट equilibrium है। ये कह रहा है at initial point, initial point में तो ये होगा ना कि reaction होनी शुरू हुई। Reaction कब होनी शुरू होगी? जब क्यू कम होगा और के ज्यादा होगा। तो reaction कब होगी? Reaction तो तब होगी जब क्यू कम हो के ज्यादा हो, तब ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। तो इनिशियली तो ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, और फॉरवर्ड डायरेक्शन में कब जाएगी? फॉरवर्ड डायरेक्शन में ये तब जाएगी जब आपके पास ये reaction क्या है, अपने आप चलती रहे, क्यू कम हो और के ज़्यादा हो, तो सभी reaction, सभी equilibrium की reaction के लिए इनिशियल पॉइंट पे क्यू ऑलमोस्ट जीरो होता है, वो धीरे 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 बढ़ता है और के के इक्वल पहुंचने की कोशिश करता है। तो इसलिए initially at the initial point ये हर equilibrium reaction, you can say सारी equilibrium reaction आपकी कैसी होती है, सारी equilibrium reaction स्पॉन्टेनियस होती है इनिशियल पॉइंट पे। तो इसलिए आप बोल सकते हो क्या ये स्टेटमेंट भी ट्रू है, ये भी सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट ऑप्शन नंबर सी की बात करते हैं। ऑप्शन नंबर सी तो मेरे को लगता है कि कुछ गड़बड़ी है, ये तो इनकरेक्ट है, ये इनकरेक्ट है एक्चुअली। इनकरेक्ट सिर्फ मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे को क्वेश्चन में कोई डाटा ही नहीं दिया गया। क्वेश्चन में आप देखोगे तो मेरे को मोल्स फिर भी पता थे, टोटल प्रेशर भी पता था, लेकिन मेरे को ऐसा कोई डाटा नहीं पता, मेरे को डेल्टा जी की वैल्यू नहीं पता, अल्फा की वैल्यू नहीं पता, बीटा, ये जो इसने बीटा बोला इसकी वैल्यू नहीं पता, कितना डिसोशिएट हो रहा है कुछ नहीं पता। तो मेरे पास क्वेश्चन में कोई डाटा ही नहीं है जिससे मैं बी को कैलकुलेट कर सकूं, इसलिए मैं बोलूंगा कि ये बी तो गलत है, इसको तो आप फॉल्स ही मान के चलो, इसके लिए मेरे पास कोई डाटा नहीं है, तो इसलिए मैं इसको मान रहा हूँ कि ये इनकरेक्ट ऑप्शन है। ठीक है जी। अब आ जाते हैं ऑप्शन नंबर डी पे। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है या इनकरेक्ट है, इसको और जानने की कोशिश करते हैं जरा। देखिएगा इस क्वेश्चन में ऑलरेडी आपको ये दे रखा है क्या कि डेल्टा जी कैसा है, पॉजिटिव है। अगर डेल्टा जी पॉजिटिव है तो आपको पता है डेल्टा जी नॉट किसके इक्वल होता है, डेल्टा जी नॉट इक्वल होता है माइनस का R T L N K P, क्योंकि ये सब गैशियस स्टेट में इसलिए मैं के पी लिख रहा हूँ यहाँ, अदरवाइज आप क्या कर सकते थे, के सी भी लिख सकते थे, मैं फिलहाल के पी से कर रहा हूँ। आपको दे रखा है ये कैसा है, ये पॉजिटिव, और ये पॉजिटिव कब होगा, यहाँ माइनस लगा हो ना ऑब्वियसली, तो माइनस माइनस प्लस होगा तभी तो ये पॉजिटिव होगा। इसका मतलब है कि यहाँ से ये पकड़ में आया मेरे को कि ये जो आर टी एल एन के है, ये R T L N K P, ये आपका कैसा होगा, ये होगा नेगेटिव। यहाँ से मेरे को ये पता चला कि एल एन के पी आपका कैसा है, नेगेटिव है। एल एन के पी अगर आपका नेगेटिव है तो इसका मतलब है कि मैं ऐसा कह सकता हूँ के पी की जगह पे के सी सब्स्टिट्यूट करने की कोशिश करता हूँ। तो आपको क्या पता है, आपको पता है के पी इज इक्वल्स टू क्या होता है, के सी इंटू आर टी की power delta N G. Delta N G इस reaction में कितना दिख रहा है, दो मोल ये, एक मोल ये, तो इसका मतलब वन। अच्छा जी, तो इस के पी की जगह पे मैं के सी की टर्म्स में जरा इसको सब्स्टिट्यूट करूँ तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा R T sorry L N K C plus L N R T, this must be equals to, और you can say this must be less than zero, ये लेस देन जीरो होना चाहिए। इसका मतलब है कि एल एन के सी क्या है, L N K C this must be less than L N one by R T, ऐसा कह सकता हूँ ना मैं, वन बाय आर टी से लेस देन होना चाहिए, ऐसा भी कह सकते हैं। इसका मतलब के सी क्या है, K C less than one by R T आना चाहिए। अगर आप चाहो तो शायद आर की वैल्यू इसलिए दी गई होगी इस क्वेश्चन में, आर को सब्स्टिट्यूट करो, टी को सब्स्टिट्यूट करो और देखो जी ये आपका क्या है, ये आपका वन से कम आ रहा है कि नहीं। तो अगर मैं इसको सब्स्टिट्यूट करता हूँ ना, मैं आपको बता देता हूँ एक बार, अगर मैं यहाँ पे आर की जगह पे क्या रख दूँ, zero point zero eight three one रख दूँ और टी की जगह पे मैं एट केल्विन रख दूं, तो ऐसा कैलकुलेशन करने के बाद इसको अगर मैं वन से डिवाइड कर दूं तो ऐसा कैलकुलेशन करने के बाद ये आपके पास इतना टर्म, ये टर्म आपके पास आ रहा है पॉइंट जीरो फोर जीरो एट, इसके अप्रॉक्सीमेटली इसके आसपास आएगा। अगर इसके आसपास आ रहा है तो ऑब्वियसली वन से कम तो है ही, तो अगर ये वन से कम है तो ये स्टेटमेंट भी कैसा है, ये भी ट्रू स्टेटमेंट है, लेकिन हमें इनकरेक्ट ढूंढना था, तो इनकरेक्ट सिर्फ और सिर्फ बचता है सी ऑप्शन, बाकी ऑब्वियसली ए बी और डी ये तो करेक्ट हो ही गए, तो बचा सिर्फ और सिर्फ सी, वही इनकरेक्ट होगा और कोई नहीं होगा। इसके लिए कोई डाटा भी मेरे को नहीं दे रखा है, इसलिए मैंने इसको इनकरेक्ट माना है, इसलिए answer for this question must be option number C.
Okay, so I hope I helped you. Please subscribe ChemShiksha. Thank you.